एंथनी गिडेंस कहते हैं कि आधुनिक समाज एक भगोड़ा समाज है। हेबरमास कहते हैं कि आधुनिकता एक अधूरा प्रोजेक्ट है। सिमेल कहते हैं कि आधुनिक संस्कृति त्रासदी की संस्कृति है। आखिर आधुनिकता है क्या? तो मैं डॉक्टर मैनपाल आज हम चर्चा करेंगे आधुनिकता और उत्तर आधुनिकता पे। जब हम आधुनिकता की बात करते हैं तो आधुनिकता का संबंध है वो समय के साथ है। हम आधुनिकता को समझने के लिए हमें इसके साथ दो अवधारणाओं को और समझना पड़ेगा। वो दो अवधारणाएं और कौन-कौन सी है? वो अवधारणाएं हैं नंबर एक उत्तर आधुनिकता यानी आधुनिकता से पहले की स्थिति, और दूसरी है उत्तर आधुनिकता यानी आधुनिकता के बाद की स्थिति। तो ये आधुनिकता बीच में है, इससे पहले का समय और इसके बाद का समय। अगर हम पहले पूर्व आधुनिकता को देखें तो फिर हम आसानी से आधुनिकता को समझ सकते हैं। पूर्व आधुनिक की बात करें तो हमारा संबंध होता है परंपरागत समाज से। किससे होता है हमारा संबंध? परंपरागत समाज से होता है। परंपरागत समाज में क्या होता है? परंपरागत समाज होता है वो धार्मिक समाज होता है। किस प्रकार का समाज होता है? धार्मिक समाज होता है। जितने भी समाज की आर्थिक राजनीतिक क्रियाकलाप होते हैं वो किसके द्वारा निर्देशित होते हैं? वो धर्म के द्वारा निर्देशित होते हैं। तो समाज में क्या होता है? निरंतरता होती है और परिवर्तन होते हैं, दोनों ये चीजें हैं वो साथ साथ चलती रहती है। जब निरंतरता की बात करते हैं तो हमारा संबंध है वो परंपरा से होता है, और जब हम परिवर्तन की बात करते हैं तब हमारा संबंध है वो आधुनिकता के साथ होता है। अगर हम परंपराओं की बात करें तो परंपराएं क्या है? हमारे पूर्वजों द्वारा। परंपराएं क्या है? हमारे पूर्वजों द्वारा जो रीति रिवाज बनाए गए हैं, जो विश्वास हैं, जो विश्वास के कार्य करने के तौर तरीके हैं, उन सबको हम क्या कहते हैं? उन सबको हम कहते हैं परंपरा। तो जब परंपरा क्या होती है? परंपरा होती है वो परिवर्तन के प्रति। परंपरा हमेशा परिवर्तन के प्रति उदासीन होती है और परिवर्तन में बाधक होती है। परंपरा का अर्थ यही है कि हजारों सालों से या पूर्व से चली आ रही है, पूर्वजों से चली आ रही है, वो परिवर्तन चाहती नहीं है। और आधुनिकता क्या चाहता है? आधुनिकता परिवर्तन चाहता है। तो इसके पीछे शक्ति क्या होती है? परंपराओं के पीछे शक्ति क्या होती है जो उनमें परिवर्तन लाने से रोकती है? तो उसके पीछे होती है धार्मिक विश्वास। क्या होते हैं? धार्मिक विश्वास होते हैं परंपराओं के पीछे जो उसे बदलने से रोकते हैं, वो परिवर्तन नहीं करने देते हैं। और जब दुनिया के अंदर धर्म के स्थान पे, दुनिया के अंदर धर्म के स्थान पे तर्क का, वैज्ञानिक ज्ञान का उदय हुआ, तब आधुनिकता की शुरुआत मानी जाती है। तो क्या है कि जब प्राचीन मान्यताओं के स्थान पे, प्राचीन परंपराओं के स्थान पर नवीन मान्यताओं का स्थान आ जाता है, धर्म के स्थान पे तर्क का स्थान आ जाता है, तो उसे हम आधुनिकता कह सकते हैं। और जो आधुनिक होने की जो प्रक्रिया है इसे हम आधुनिकीकरण कहते हैं। तो इससे पहले जब हम परंपरागत समाज की बात करते हैं तो उसको हम धार्मिक सत्ता का युग भी कह सकते हैं। जो आधुनिकता से पहले का जो समाज था, युग था, उसको क्या बोलते हैं? पूर्व आधुनिक समाज। पूर्व आधुनिक समाज कैसा था? अंधकार का युग या धार्मिक सत्ता का युग, यानी जो यूरोप के अंदर पुनर्जागरण काल से पहले की ये घटनाएं हैं। उसके बाद में क्या होता है कि सत्रहवीं शताब्दी में क्या होता है, सत्रहवीं शताब्दी में यूरोप के अंदर वैज्ञानिक क्रांति का आगाज होता है, ज्ञानोदय काल की शुरुआत होती है और इस वैज्ञानिक क्रांति को ही आधुनिकता का जनक माना जाता है। तो प्रश्न बनता है कि आधुनिकता की शुरुआत कब होती है? तो वैज्ञानिक क्रांति या ज्ञानोदय काल से आधुनिकता की शुरुआत होती है। उससे पहले के समय को हम क्या कहते हैं? पूर्व आधुनिक समाज या परंपरागत समाज। फ्रांसीसी ब्रेकन ने आधुनिकता को तर्क और विवेक की सत्ता माना है। किसकी सत्ता माना है? तर्क और विवेक की सत्ता माना। तो ये वैज्ञानिक क्रांति की शुरुआत किससे हुई थी? ये तर्क से शुरू हुई थी। पहले धर्म का स्थान था, धर्म कुछ भी तर्क को महत्व नहीं देता था, जो पादरियों ने कह दिया वही सर्वोच्च माना जाता था, चाहे उन्होंने रात को दिन कहा, दिन को रात कहा, उन्होंने स्वर्ग के टिकट बांटे, जो भी उन्होंने कुछ कहा, लोगों ने उस पर तर्क नहीं लगाए। लेकिन जैसे ही तर्क की शुरुआत हुई, वैज्ञानिक क्रांति की शुरुआत होती है और यहीं से आधुनिकता की शुरुआत होती है। तो यहाँ पर एक प्रश्न बनता है कि किसने कहा कि आधुनिकता विवेक की सत्ता है? तो प्रश्न उत्तर होगा फ्रांसीसी ब्रेकन ने कहा। बाद में होब्स, लॉक और रूसो ने जो सामाजिक समझौते का सिद्धांत दिया, जो राजतंत्र के विरुद्ध उन्होंने सामाजिक समझौते का सिद्धांत दिया था कि कुछ नहीं है, ये तो हमने एक व्यवस्था बना रखी है, तो इससे आधुनिकता को और बल मिला और सबसे अधिक आधुनिकता को बल मिला या गति मिली तो वो मिली थी औद्योगिक क्रांति से। किससे मिली? औद्योगिक क्रांति से 18वीं शताब्दी में। अब कुछ लोग ये मानते हैं कि आधुनिकता की शुरुआत है वो औद्योगिक क्रांति से हुई है, लेकिन ऐसा नहीं है। आधुनिकता की शुरुआत है वो वैज्ञानिक क्रांति से मानी जाती है, जब धर्म का स्थान तर्क लेता है तब से मानी जाती है। अब प्रश्न किस प्रकार से आते हैं? प्रश्न जो आधुनिकता से पूछे जाते हैं उन पे हम चर्चा करते हैं। तो कुछ समाजशास्त्रियों के यहाँ कथन है, उन कथनों से ही प्रश्न बनते हैं आधुनिकता पे। तो आप समझ चुके होंगे कि आधुनिकता क्या है। तो आधुनिकता को हम परंपरा के आधार पर समझ सकते हैं। अब हम बात करें महत्वपूर्ण कथन, तो आधुनिकता कोई नई घटना नहीं है।
वैसे तो हम देखें तो आधुनिकता क्या है, एक समय सापेक्ष। हमारे पिताजी को हमारे दादाजी कहते होंगे कि तुम तो बड़े मॉडर्न हो गए होंगे। हमारे पिताजी हमको बोलते हैं कि आप तो बड़े मॉडर्न हो गए, और हम अपने बच्चों को बोलेंगे कि तुम तो बहुत मॉडर्न हो गए, आधुनिक हो गए। तो आधुनिकता क्या है, एक समय सापेक्ष अवधारणा है जो आगे और ज्यादा उसमें गति है वो आती रहती है। तो इमाइल दुर्खिम ने आधुनिकता की बात की थी, तो उन्होंने समाज में दो प्रकार की सुदृढ़ता की बात की थी, एक यांत्रिक सुदृढ़ता और दूसरी सामवेयी सुदृढ़ता। तो सामवेयी सुदृढ़ता जो औद्योगिक समाज की या आधुनिक समाज की विशेषता माना है। मैक्स वेबर ने आधुनिकता को क्या कहा है? मैक्स वेबर ने आधुनिकता को बुद्धि संगतता या तर्क संगतता कहा है, और उन्होंने कहा है कि तर्क के द्वारा ही एक मूल्य मुक्त समाज, मूल्य मुक्त समाज का निर्माण है वो किया जा सकता है। इसी प्रकार से कार्ल मार्क्स क्या कहते हैं? कार्ल मार्क्स कहते हैं कि आधुनिकता और कुछ नहीं, केवल और केवल वस्तुओं का क्या है, पन्नीकरण है। क्या है? वस्तुओं का पन्नीकरण, उत्पादन है। अब इसमें कुछ चीजों को और शामिल कर दिया जाता है। जब हम पन्नीकरण के आगे डिटेल में जाते हैं तो इसका मतलब होता है कि कुछ ऐसी चीजें जो पहले बिकती नहीं थी, जिनका उत्पादन नहीं होता था, लेकिन अब उसका उत्पादन माना जाता है। जैसे कि सूचनाओं का उत्पादन। पहले किसी से हम राय लेते थे तो वो राय किसमें मिलती थी? फ्री में मिलती थी। लेकिन आज हम वकील के पास जाएंगे कुछ राय लेने के लिए तो वो हमसे पैसा लेगा, यानी उसका भी उत्पादन होने लग गया है। तो केवल और केवल क्या है, मार्क्स के अनुसार आधुनिकता पन्नीकरण है, वस्तुओं का उत्पादन है। जॉर्ज सिमेल क्या कहते हैं? जॉर्ज सिमेल कहते हैं कि आधुनिक संस्कृति है वो किसकी संस्कृति है? त्रासदी की संस्कृति है। किसकी संस्कृति है? त्रासदी की संस्कृति। ऐसा वो क्यों कहते हैं? वो इसलिए कहते हैं क्योंकि आधुनिक समाज है उसका पर्यायवाची क्या हो जाएगा? पूंजीवादी समाज, लोकतांत्रिक समाज। पूंजीवादी समाज में क्या होता है, आजकल हम देखते हैं कि जो पैसा है, जो उत्पादन के सोर्स हैं, वो क्या है, कुछ लोगों तक सीमित हो जाते हैं। यानी जो सुख सुविधाएं हैं उनका उपभोग कौन कर रहा है? केवल कुछ लोग कर रहे हैं, बाकी लोग अपनी मूलभूत आवश्यकताएं भी पूरी नहीं कर पाते हैं। यानी जो लोकतंत्र में होता है सबका साथ सबका विकास वाली बात होती है, वो इसमें नहीं हो पाती है। तो इससे क्या होता है, अलगाव को बढ़ावा मिलता है, अलगाव को बढ़ावा मिलता है। तो ये अधिकतर लोगों के लिए आधुनिकता क्या है, त्रासदी बन जाती है, अवसर नहीं बनती है। अवसर तो कुछ लोगों के लिए बनती है। इसी प्रकार से उल्रिच बेक ने क्या कहा कि आधुनिक समाज है वो क्या है, जोखिम समाज है। क्या है आधुनिक समाज? जोखिम समाज। ये इनकी इंग्लिश की बुक है रिस्क सोसाइटी। कौन सी? रिस्क सोसाइटी। ये पुस्तक है उन्नीस सौ बानवे में आई थी। इन्होंने इसे जोखिम समाज या रिस्क समाज कहा था आधुनिकता को, और उन्होंने तीन प्रकार की जोखिमों की बात की थी। कितने प्रकार की जोखिमों की बात की थी? तीन प्रकार के। नंबर एक, निर्माणी जोखिम। पहले क्या होता था, जोखिम थे वो प्राकृतिक हुआ करते थे। किस प्रकार के जोखिम होते थे? प्राकृतिक जोखिम होते थे। कोई बाढ़ आ गया, भूकंप आ गया, भूस्खलन हो गया, तो वो थे। लेकिन आजकल क्या हो गया है कि मनुष्य ने बड़े-बड़े कारखाने बना लिए हैं, बड़ी-बड़ी फैक्ट्रियां खोल ली है, और उनसे इतना ज्यादा पोल्यूशन होता है कि पर्यावरण प्रदूषण हद से ज्यादा होता है, और उसके वजह से आज पूरा का पूरा संसार है वो एक जोखिम से घिर चुका है। आज जो तटीय प्रदेश हैं वहां से लोगों का पलायन शुरू हो गया है, और जो विश्व का तापमान है वो बहुत बढ़ रहा है। किससे? पर्यावरण प्रदूषण की वजह से। इसी प्रकार से जब पर्यावरण प्रदूषण होगा तो दूसरे प्रकार का जोखिम आएगा, स्वास्थ्य का जोखिम। बीमारियां, तरह तरह की बीमारियां आएगी। हम देख ही रहे हैं कि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से अनेक बीमारियां हैं, और कहते हैं कि अगले पचास सालों के अंदर तो शायद ये पृथ्वी है वो रहने लायक ही नहीं बचेगी। हम कल्पना करते हैं कि सबको ऑक्सीजन सिलेंडर है वो पीछे लटका के चलना पड़ेगा। और तीसरी उन्होंने की है वो है कि गैर बराबरी, यानी आधुनिकता से कुछ लोगों को फायदा होता है, समाज के अंदर क्या है, असमानता है वो बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है। दीपांकर गुप्ता ये भारतीय लेखक हैं, इन्होंने मिस्टेकन Modernity एक पुस्तक लिखी थी सन दो हज़ार में। इसमें उन्होंने कहा था कि आधुनिकता क्या है, पश्चिमी का विषैलाकरण है। क्या है? पश्चिम का विषैलाकरण। इन्होंने कहा था कि हम आधुनिकता के नाम पर जो पश्चिम की संस्कृति को बगैर उसके मूल्यांकन के हम अपनाते जा रहे हैं, हम दे नहीं देख पा रहे हैं कि उससे हमारे समाज का नुकसान हो रहा है या फायदा हो रहा है। जैसे भी है हम उसको अपनाते जा रहे हैं। जैसे कि वहां मौसम ठंडा है तो वहां पिज्जा चलेगा, वहां पे कप गर्म कपड़े चलेंगे, वहां पे टाई चलेगा, वहां पे बेल्ट चलेगा। लेकिन भारत का मौसम क्या है, गर्म है, तो वो चीजें अपने लिए नहीं है, वो अपने पर्यावरण के अनुकूल नहीं है, अपने वातावरण के अनुकूल नहीं है, लेकिन फिर भी हम क्या करते हैं कि उनको अपनाते जा रहे हैं। और उससे क्या हो रहा है कि जो हमारी संस्कृति है या जो हमारा एनवायरनमेंट है वो गड़बड़ हो रहा है। तो इसे कहा है पश्चिम का विषैलाकरण। वोमेन क्या कहते हैं? वोमेन कहते हैं कि आधुनिक समाज क्या है, विनाशकारी समाज है। क्या है? विनाशकारी समाज है, विध्वंसक समाज है। ये जर्मनी में गैस चैम्बर की घटना को कहते हैं। आधुनिकता के साथ वो किसको जोड़ते हैं? वो नौकरशाही को जोड़ते हैं। किसको जोड़ते हैं? नौकरशाही को जोड़ते हैं, जो अपने सत्ताधारी लोगों के कहने पे कुछ भी करने के लिए तैयार है। वो बुद्धि संगतता या तर्क के नाम पे कुछ भी करने के लिए तैयार है। जैसे कि जर्मनी के अंदर गैस चैम्बर में हजारों की संख्या में यहूदियों को जला दिया गया, किसके नाम पे? आधुनिकता के नाम पर।
पार्सन्स ने क्या कहा है कि आधुनिकता कुछ और कुछ नहीं है, ये केवल और केवल मूल्यों की गठरी है। क्या है? मूल्यों की गठरी है, यानी इसको उन्होंने मूल्यांकनात्मक रूप में लिया है, पश्चिमी के मूल्यों का विस्तार इन्होंने कहा है। रिटजर क्या कहते हैं? आधुनिकता का संबंध मूल्यों एवं विचारधारा से है। आधुनिकता का संबंध किससे है? मूल्यों से है और विचारधारा से है। इसी प्रकार से हेबरमास क्या कहते हैं कि आधुनिकता एक अधूरा प्रोजेक्ट है और उत्तर आधुनिकता से पहले इस प्रोजेक्ट को पूरा करना जरूरी है। वो क्या कहते हैं कि आधुनिकता है वो लोकतंत्र और पूंजीवाद का पर्याय है। किसका है? लोकतंत्र और पूंजीवाद का पर्याय है। लोकतंत्र यानी सभी लोगों का शासन। लेकिन आज हम देख पा रहे हैं कि संसार के अंदर असमानता बढ़ती जा रही है, गैर बराबरी बढ़ती जा रही है। जो लोकतंत्र के उद्देश्य थे वो अभी पूरे नहीं हो रहे हैं और हम क्या है, उत्तराधुनिकता की बात कर रहे हैं। तो हेबरमास कहते हैं कि पहले लोकतांत्रिक मूल्यों को पूर्ण होने दिया जाए, यानी आधुनिकता को पूरा किया जाए, उसके बाद में हम उत्तर आधुनिकता की बात है वो करेंगे। तो हेबरमास है वो नव मार्क्सवाद को मानने वाले हैं और अमेरिका के जो सॉरी जर्मनी के फ्रैंकफर्ट संप्रदाय जो माना जाता है उनके प्रमुख विचारक हैं। एंथनी गिडेंस, एंथनी गिडेंस कहते हैं कि आधुनिक समाज एक जोखिम भरा समाज है, आधुनिक समाज एक भगोड़ा समाज है। वो यह विश्व के लिए क्या है, विनाशकारी है। आधुनिकता को गिडेंस है वो एक जगरनाट की उपमा देते हैं। वो कहते हैं यानी ये क्या है, एक बेलगाम इंजन है, अगर इसे नियंत्रित नहीं किया गया तो ये सब कुछ तहस नहस कर देगा। यानी आधुनिकता के नाम पे हम कुछ भी करने जा रहे हैं, सब कुछ, कुछ भी अगर खा लिया, कुछ भी पहन लिया, कोई भी भाषा बोल ली, किसी प्रकार के कपड़े पहन लिए, कुछ भी आ रहा है वो सब आधुनिकता है। कुछ भी उल्टा पुल्टा हो रहा है वो सब आधुनिकता हो रहा है। यानी आधुनिकता के नाम पे सब चीज है वो जायज ठहराई जा रही है। अगर इसको नियंत्रित नहीं किया गया, यानी आधुनिकता एक बेलगाम इंजन है, बेलगाम घोड़ा है, अगर इसे नियंत्रित नहीं किया गया तो ये समाज को तहस नहस कर देगा। तो इस पे नियंत्रण लगाना जरूरी है। ऐसा कौन कहते हैं? एंथनी गिडेंस कहते हैं। और ये नियंत्रण से बाहर होने का खतरा है वो हमेशा रहता है, क्योंकि इस पर कोई नियंत्रण लगाने वाली कोई संस्था है ही नहीं। इसको बहुआयामी मानते हैं। क्या है आधुनिकता को गिडेंस है वो बहुआयामी मानते हैं। इन्होंने चार आयाम बताए, पूंजीवाद, उद्योगवाद, निगरानी रखने की क्षमता और राष्ट्र राज्य। ये चार आयाम बताए हैं। प्रश्न आ सकता है कौन कौन से चार आयाम बताए एंथनी गिडेंस ने आधुनिकता के? पूंजीवाद, उद्योगवाद, निगरानी रखने की क्षमता और राष्ट्र राज्य। इसके साथ साथ वो आधुनिकता को क्या बोलते हैं? परावर्तकता यानी प्रतिबिंबित समाज मानते हैं, रिफ्लेक्सिव सोसाइटी इसको कहते हैं, यानी प्रतिबिंब है, वास्तविकता तो छुप गई है, बस प्रतिबिंबों को हम देख पा रहे हैं। इसी प्रकार से एक पुस्तक है, काफी महत्वपूर्ण है, फ्रांसीसी फुकुयामा की। इनकी पुस्तक का नाम है the end of history, the end of history, यानी अब हिस्ट्री का है वो अंत हो चुका है, इतिहास है वो हमेशा समाप्त हो गया है। ये उन्नीस सौ नवासी में दी थी। अब हम बात करते हैं आधुनिकता की विशेषताओं की, आधुनिकता के लक्षणों की। तो योगेंद्र सिंह ने पुस्तक लिखी थी the modernisation of Indian tradition, यानी भारतीय परंपराओं का आधुनिकीकरण, परंपराओं का आधुनिकीकरण। तो उन्होंने चार लक्षण बताए। नंबर एक, व्यक्तिवादिता। तो ये सब क्या है, परंपरागत समाज के विरोध है। परंपरा में क्या होता है, व्यक्तिवाद का कोई स्थान नहीं होता है। किसका स्थान होता है, सामूहिकता का स्थान होता है। लेकिन आधुनिकता में क्या होता है, व्यक्तिवादिता महत्वपूर्ण हो जाती है। तो इसको आप अगर परंपराओं के साथ जोड़ोगे तो इन चार लक्षणों को आप आसानी से समझ सकते हो। नंबर दो, समानता। और जो परंपरा है वो क्या होती है, असमानता होती है। वो धर्म को विशेष महत्व देती है। जो धार्मिक लोग होते हैं, चाहे वो पादरी हो, चाहे वो मौलवी हो, चाहे वो पुजारी हो, उन सबको ऊपर रखते हैं वो, यानी गैर बराबरी, असमानता। लेकिन आधुनिकता क्या है, समानता की पक्षधर है। परिवर्तन के प्रति आस्था। तो जहां परंपरा परिवर्तन में बाधक है तो वहां आधुनिकता परिवर्तन का दूसरा नाम है। और धर्मनिरपेक्षता, यानी वो धर्मनिरपेक्षता में विश्वास रखती है और परंपरा क्या है, अपने में धर्म को विशेष महत्व देती है। तो ये चार लक्षण है वो योगेंद्र सिंह ने बताए थे। इनके अलावा कुछ और भी लक्षण हैं, जैसे कि तर्कवाद। हमने बात यहीं से शुरू की थी कि तर्क, जब धर्म का स्थान है वो तर्क लेता है तभी आधुनिकता की शुरुआत होती है। वैज्ञानिकता, तर्क से ही वैज्ञानिकता का आविष्कार होता है। आधुनिकता है वो खुलापन है, सब ओपन है, जो कुछ करना चाहे वो कर सकता है, कोई रोक टोक नहीं है। उपभोक्तावादी संस्कृति, आधुनिकता क्या है, उपभोक्तावादी संस्कृति है। इसके साथ हम अमेरिकी संस्कृति का उदाहरण लेते हैं। भौतिकवाद, यानी ज्यादा से ज्यादा भौतिक सुख सुविधाओं का लाभ प्राप्त कर लेना, इसमें आध्यात्मिकता का कोई स्थान नहीं होता है। उद्योगवाद, यानी ज्यादा से ज्यादा उद्योग स्थापित किए जाएं, पूंजीवाद को भी इसमें जोड़ सकते हैं। और मूल्य तटस्थ, यानी आधुनिकता है वो मूल्य तटस्थ है। ऐसा नहीं कह सकते कि आधुनिकता अच्छी है या बुरी है, जो जैसी है उसको वैसे स्वीकार करना है। आधुनिकता के साथ अच्छा या बुरा हम नहीं कह सकते कि ये आधुनिकता के नाम पे जो पश्चिमी संस्कृति भारत में आ रही है ये अच्छी है या बुरी है। तो इसमें अच्छा या बुरे वाली कोई बात नहीं है। आधुनिकीकरण एक मूल्य तटस्थ अवधारणा है। तो ये होगी आधुनिकता की बात। अगले वीडियो में हम उत्तर आधुनिकता पर बात करेंगे, क्योंकि उत्तर आधुनिकता की शुरुआत करने से पहले हमें आधुनिकता को पूर्ण रूप से जानना जरूरी था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने जो सहयोगी हैं उनको सब्सक्राइब कीजिए। आपने इतने प्रेम से सुना, इसलिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।